आजकल आप लोग देख रहे हैं कि धर्म परिवर्तन, धर्मांतरण का मुद्दा काफ़ी चर्चा में बना हुआ है और आप देखते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत ने भी इस पर चिंता जताई है और देश के लिए खतरे के खतरे को ध्यान में रखते हुए। और आप लोगों के दिमाग में भी ये सवाल आता होगा कि ये धर्म परिवर्तन, धर्मांतरण आखिर होता क्या है और इसके बारे में हमारा संविधान क्या कहता है। क्या संविधान धर्म परिवर्तन करने की इजाजत देता है? और जब आप लोग संविधान का भाग तीन पढ़ते हैं, मौलिक अधिकार पढ़ते हैं और इसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आप लोग पढ़ते हैं, तो आप लोग सोचते होंगे कि धर्म परिवर्तन की बात या धर्म को अपनाने की बात हमारा संविधान देता है। और जो हमारे पहले कानून मंत्री थे, जो हमारे संविधान के पिता थे भीमराव अंबेडकर साहब, उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था। तो आप लोगों को एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि हमारा संविधान इजाजत देता है, अधिकार देता है, लेकिन कुछ प्रतिबंध भी लगा देता है। कि जैसे आपने देखा होगा कि संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 19 को आप लोग देखेंगे तो इसमें बोलने की आज़ादी आपको मिली हुई है, आपको कोई संगठन बनाने की आज़ादी मिली हुई है। लेकिन अगर आप देखिए कि किसी को आप उल्टा सीधा बोलने लग जाइए और आपके शब्दों से, आपकी बोलने की आज़ादी से किसी और को नुकसान हो, किसी और की आज़ादी छिने। अब आपको संगठन बनाने की आज़ादी है, आप इस तरह का कोई संगठन बना दीजिए जो देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुंचाए, तो देखिए आपके अधिकारों पर प्रतिबंध लगा जाएगा और आप जो संगठन बनाएंगे उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। इस तरह के कई संगठनों पर प्रतिबंध लगाया गया भी है। तो चलिए इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं हम लोग, और आप लोगों के दिमाग में एक सवाल होगा तो इन सब के जवाब आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगे। तो हमारा संविधान हर किसी को अपनी आस्था, अपना विश्वास और अपना धर्म चुन, चुनने का अधिकार देता है। और धर्म परिवर्तन का कहने का मतलब है कि एक धर्म को छोड़कर आप लोग दूसरे धर्म में जा रहे हैं। जैसे कोई हिंदू मुस्लिम बन रहा है, या कोई हिंदू बौद्ध धर्म में जा रहा है, या कोई मुस्लिम हिंदू में आ रहा है, बौद्ध धर्म में आ रहा है, यानी कि एक धर्म को छोड़कर दूसरे धर्म को अपना ले रहा है। और पहले धर्म से, जो पहले धर्म था उसका, उससे बिल्कुल अलग है वो धर्म। लेकिन समस्या तब तब होती है जब आप देखेंगे कि कोई व्यक्ति लालच, धोखे या दबाव के चलते धर्म परिवर्तन करता है या उससे इस आधार पर धर्म परिवर्तन करवाया जाता है। इसे ही आप लोग जबरन धर्मांतरण कहा जाता है।
आप लोगों को बिल्कुल आज़ादी है कि आप किसी भी धर्म को मानिए, किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, लेकिन यहाँ कुछ बातें कही गई हैं कि संविधान का उल्लंघन कर होना नहीं होना चाहिए वहाँ, यानी कि जबरन नहीं होना चाहिए, लालच में नहीं होना चाहिए, धोखे में नहीं होना चाहिए, दबाव में नहीं होना चाहिए। अगर इन सबको हटाकर आप लोग किसी धर्म को अपना रहे तो आप पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, आपके मौलिक अधिकार है और आप लोग धर्म को अपना सकते हैं। अनुच्छेद 25 के तहत भारतीय संविधान धर्म को मानने, प्रचार करने और अभ्यास करने की स्वतंत्रता देता है, लेकिन कोई भी व्यक्ति अपने धार्मिक विश्वास को जबरन लागू नहीं करेगा। भारत कई धर्मों का देश है, इसलिए जबरन मतांतरण को गलत माना जाता है और जबरन मतांतरण में कोई एक विशेष धर्म दूसरे धर्म पर किसी न किसी तरह से हावी हो जाता है और उनके लोगों को अपने धर्म में शामिल करने लगता है और जिससे अलग-अलग धर्मों का अस्तित्व खतरे में आ जाता है। आप देखिए कि हर साल बहुत सारे लोग हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध धर्म को अपनाते हैं और उन पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होती है, क्योंकि आप देखते हैं कि वो अपनी स्वेच्छा से अपना रहे हैं। एक सम्मेलन करते हैं, उसमें बौद्ध बन जाते हैं। वहीं आप देखते हैं कि कई ऐसी घटनाएं आती हैं कि लालच देकर धर्म परिवर्तन करवाया जाता है या धोखे में अपनी, अपना धर्म नहीं बताया जाता है और आप देखते हैं कि शादी की बातें होने लगती है और शादी हो जाती, बाद में मालूम चलता है कि धर्म इसका अलग है और आपका धर्म कुछ अलग है और फिर आप देखते हैं कि कह, कहा जाता है कि धर्म परिवर्तन कर लीजिए, दबाव डाला जाता है। तो उन सबको रोकने के लिए कदम इनकी बात कही गई है, कानूनों की बात कही जा रही है। और आप देखेंगे जबरन धर्मांतरण से होने वाली समस्याएं, तो यह संप्रदाय और कट्टरपंथ की समस्या को जन्म दे सकता है और इससे समुदायों के बीच आपसी वैमनस्यता बढ़ेगी और कभी-कभी धर्मांतरण न करने वालों के साथ हिंसा भी की जाती है। और इस तरह की कई हिंसाएं आप लोगों ने सुन, सुनते भी होंगे, न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे कि आपने सुना होगा कि किसी लड़की से शादी की जाती है, फिर वो किसी भी धर्म की हो, पहले उसे धर्म अपना नहीं बताया जाता है, फिर आप देखते हैं कि उसे जबरन यानी कि जबरदस्ती उसे बलपूर्वक उससे धर्म परिवर्तन की बात कही जाती है। और इस हिंसा और विमनस्यता का लाभ उठाकर कई देश विरोधी ताकतें इसका बढ़ावा देने की जुगत में लग जाती हैं और इसकी फंडिंग करती हैं, और जिससे यह व्यक्तिगत आज़ादी और देश की सुरक्षा दोनों के लिए घातक हो जाती है। और अगर आज़ादी के पहले भी आप लोग देखें ना, तो हमारे महात्मा गांधी साहब ने इसका विरोध भी किया था, क्योंकि आप देखिए जनजातियों को, गरीब लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करवाया जा रहा था, उन्हें लालच दिया जा रहा था। और संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लेख मिलता है आपको, और जिसके अनुसार हर व्यक्ति को अपने धर्म को मानने और प्रचार करने की अनुमति है, लेकिन धर्म के प्रचार प्रसार का अधिकार जबरन धर्मांतरण का अधिकार नहीं देता है।
और 1977 में रेओ स्टे स्टे लॉस बनाम मध्य प्रदेश राज्य में सुप्रीम कोर्ट ने भी निर्णय दिया कि अनुच्छेद 25 के तहत किसी का धर्म परिवर्तन कराने का अधिकार शामिल नहीं है। और बीते वर्ष नवंबर में सुप्रीम कोर्ट ने फिर से एक बार दोहराया था कि धार्मिक स्वतंत्रता धर्मांतरण का अधिकार नहीं देती है। और अदालत ने कहा, आगे कहा कि अगर इस तरह का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष मतांतरण करवाया जाता है तो राज्य सरकार उचित एक्शन ले सकती है। और सर्वोच्च न्यायालय ने इस जबरन धर्मांतरण को राष्ट्र की सुरक्षा के लिए भी खतरा बताया था। और आप देखिए कई राज्य अपने यहाँ कानून ला रहे हैं धर्म परिवर्तन को रोकने के लिए, लेकिन उस कानून को भी आप लोग पढ़ते होंगे तो आपने देखा होगा उसमें अपनी इच्छा से कोई धर्म परिवर्तन कर रहा है तो उस पर कोई कानूनी कार्रवाई की बात नहीं की गई है, उसे कोई सजा देने की बात नहीं की गई है। वहाँ आप देखिए कि जबरदस्ती लालच में बलपूर्वक अगर इस तरह से कोई धर्म परिवर्तन हो रहा है, उन लोगों पर एक कानून लागू होता है और उन्हें सजा दी जाती है। तो ये पूरी कहानी है आपके धर्म परिवर्तन की। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट हमारी सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में 34 न्यायाधीश हैं, एक आपका मुख्य न्यायाधीश, 33 अन्य न्यायाधीश, और इन न्यायाधीशों की सेवा निवृत्ति की उम्र की पैंसठ साल रखी गई है। उम्र कितनी? पैंसठ साल सेवानिवृत्ति की उम्र रखी गई है। तो एक बात मुझे लगता है कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि कोई भी अदालतों के फैसले रहे हों या राज्य राज्यों के कानून रहे हों या कोई कानून कानून केंद्र भी बनाता है तो उसमें स्वेच्छा से कोई अपना धर्म परिवर्तन करता है तो उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। ये उन लोगों के लिए होगा जो आप लालच से या आप देखते हैं कि जबरदस्ती, संविधान का सीधी सी मतलब है कि संविधान का उल्लंघन करते हुए धर्म परिवर्तन हो रहा होगा, उन्हें रोकने के लिए इन कानूनों की बात होती रहती है। वरना आप सोचिए कि इतने लोग बौद्ध धर्म काफी लोग अपनाते हैं भारत में, तो उन पर कार्रवाई होती, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और सबसे पहले तो आप देखिए अगर ऐसा होता, हमारा संविधान रोकता पूरी तरह से धर्म परिवर्तन को, तो हमारे पहले कानून मंत्री संविधान के पिता पर ही एक तरह से कानूनी कार्रवाई होती। तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। और संविधान का भाग पढ़े पढ़े होंगे तीन आप लोग, इसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पढ़े होंगे। और अनुच्छेद 25 कहता है कि अंतःकरण की और धर्म की आबाद रूप से मानने, आचरण और प्रसार करने की स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 27 किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 28 कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता आप लोगों को देता है।
और देखिए, जब इस तरह का कोई टॉपिक किसी भी कारण से चर्चा में रहता है तो उससे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे फिर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वन डे एग्जाम भी होते रहते हैं सेंट्रल लेवल पर भी और आपके स्टेट लेवल पर भी। और आप लोग देखते हैं कि संविधान के भाग तीन से मौलिक अधिकारों से तो हर साल और हर हाल में आप देखते हैं कि क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं और मौलिक अधिकारों के बारे में आपको एक सामान्य जानकारी होनी भी चाहिए। चलिए, कोई सवाल हो आपका, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।